एक समय की बात है, एक छोटे से गांव में एक ब्राह्मण रहता था। वह बहुत दयालु और धर्मशील व्यक्ति था। उसके पास एक गाय थी जिसे वह बहुत प्यार करता था। वह गाय उसकी आजीविका का मुख्य साधन थी, क्योंकि उसके दूध से वह अपना और अपनी पत्नी का पालन पोषण करता था। एक दिन गांव में सूखा पड़ गया। लोग पानी और भोजन की कमी से परेशान हो गए। ब्राह्मण की गाय भी कमजोर हो गई, क्योंकि हरे घास और पानी की कमी हो गई थी। ब्राह्मण को यह देखकर बहुत दुख हुआ, लेकिन उसके पास गाय को खिलाने के लिए कुछ भी नहीं बचा था। तब ब्राह्मण ने सोचा, मुझे अपनी प्यारी गाय को किसी ऐसे व्यक्ति के पास भेज देना चाहिए जो उसकी अच्छी देखभाल कर सके। यह सोचकर वह अपनी गाय को लेकर जंगल की ओर निकल पड़ा। रास्ते में उसे एक साधु मिले। साधु ने ब्राह्मण से पूछा, तो इतने उदास क्यों हो? ब्राह्मण ने साधु को सारी बात बताई। साधु ने कहा, तुम इस गाय को मुझे दे दो, मैं इसका अच्छे से पालन पोषण करूंगा और इसे हर रोज भगवान की सेवा में लगाऊंगा। ब्राह्मण को साधु की बात पर विश्वास हो गया और उसने गाय को साधु को दे दिया। साधु ने गाय को साथ लेकर जंगल में चला गया। कुछ समय बाद गांव में बारिश होने लगी और हर जगह हरियाली छा गई। ब्राह्मण ने फिर से अपनी खेती शुरू की और उसकी स्थिति सुधरने लगी। एक दिन साधु ने ब्राह्मण के घर आकर उसकी गाय वापस कर दी। गाय अब पहले से भी अधिक स्वस्थ और तंदुरुस्त हो चुकी थी। ब्राह्मण ने साधु को धन्यवाद दिया और भगवान का आभार माना। इस तरह ब्राह्मण और उसकी गाय फिर से खुशहाल जीवन जीने लगे।
दोस्तों, आपको यह katha कैसी लगी? अपने विचार और सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारी कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को अच्छा ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।